हेलो फ्रेंड्स, आज मेरी थोड़ा सा तबीयत ख़राब है, मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी त्यौहार आने वाले हैं और ऐसे में घर पर मिठाई का होना बहुत ज़रूरी है। अभी kawachauth आने वाला है और फिर dipawali। बाज़ार से मिठाई हम ख़रीदना बिल्कुल भी नहीं पसंद करते हैं क्योंकि बाज़ार की मिठाइयों में बहुत ज़्यादा मिलावट होती है, इसलिए हमें समझ में नहीं आता कि हम कहाँ से मिठाई ख़रीदें। तो आज हम ये मिठाई आपको बनाना बताएंगे। आप इस recipe को पूरा देखें, ध्यान से देखें, बिना स्किप किए हुए, तो आप भी इस तरह से मिठाई बनाकर अपने त्यौहार एंजॉय कर सकते हैं। ये हमने एक मिक्सी के जार में एक कप चीनी डाली है और चार इलायची डाली हैं, उनको हमने बारीक पीस लिया है। ये देखिए, हमने पीस कर तैयार कर लिया है। अब इस पाउडर को हम एक छन्नी से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी छिलके वगैरह हों या चीनी थोड़ी बहुत रह गई हो वो सारी निकल जाए। इस मिठाई को हम ब्रेड से बनाएंगे और घर पर रखे कुछ ही सामानों से बनाकर तैयार कर देंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। इसको बनाने के लिए आप video को बिना स्किप किए हुए पूरा video ध्यान से देखें ताकि आप भी इसी तरह की मिठाई बनाकर अपने मेहमानों के सामने रख सकें और त्यौहार को एंजॉय कर सकें। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करिएगा। अब हम इसमें कुछ और चीज़ें डालेंगे। ये हमने one fourth cup Desicated Coconut यानी नारियल का बुरादा डाला है, एक कप Milk Powder डाला है और इनको अच्छे से अब हम मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें अब हम क्या डालेंगे वो आगे देखते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, video को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ video को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस मिठाई को हम ब्रेड से बनाएंगे तो इसके लिए हमने आठ स्लाइस Whit ब्रेड के लिए हैं, जिनके अब हम किनारों को कट कर देंगे और कट करके इनको हम अलग कर लेंगे और अलग करके इनको हम फेंकेंगे नहीं, इनको हम किसी दूसरी जगह यूज़ कर लेंगे। किनारों को हम इसलिए कट कर रहे हैं कि इसका रंग जो है मिठाई का वो बिल्कुल वाइट आए। किनारे अगर नहीं कट करेंगे तो थोड़ी सी ब्राउन हो जाएगी। ये इस तरह से हम अपनी सारी ब्रेड को कट कर लेते हैं और कट करने के बाद इसका हम एक पाउडर सा बना लेंगे। इस dipawali और kawachauth आप कौन-कौन सी मिठाइयाँ बनाना चाहेंगे आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप तक मैं कौन-कौन सी मिठाइयों की recipe पहुंचा सकूं, आपको बनाकर दिखा सकूं, आप ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये सारी ब्रेड के किनारे हमने कट कर लिए हैं। अब हम इनको एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और इनको अच्छे से पीस लेंगे। मेरी हमेशा कोशिश होती है कि मैं जो भी recipe आप लोगों तक पहुंचाऊं वो बिल्कुल ही आसान हो और आसान होने के साथ साथ बेहद स्वादिष्ट भी हो। इसलिए मैं हमेशा वही recipe खुद भी बनाना पसंद करती हूँ जो बेहद आसान हो, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी हो। ब्रेड को हमने ग्राइंड कर लिया है। अब इसको हमने जो वो कोकोनट और चीनी का पाउडर, मिल्क पाउडर सब मिक्स करके रखा था, उसमें इस ब्रेड को हम मिक्स कर देंगे। इसमें हमने जो कोकोनट का पाउडर डाला था, अगर आपको कोकोनट का पाउडर पसंद ना हो तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप कोकोनट पाउडर उसमें डालें। आपको पसंद हो तो डालें, नहीं तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद ये देखिए कुछ इस तरह से बनकर तैयार हुआ है। इसको हमें हल्के हाथों से मिलाना है। अब इसमें हमने आधा टीस्पून वेनिला एसेंस डाला है और दो टेबल स्पून हमने इसमें फ्रेश मलाई डाली है। और इसके बाद हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए इसका हम एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपको लगे इसमें कि ये एक सॉफ्ट डो बनकर तैयार नहीं हो रहा है, कड़ा है, थोड़ा सा टाइट लग रहा हो तो आप इसमें थोड़ा बहुत दूध भी डाल सकते हैं। हमने इसको दो चम्मच मलाई से बिल्कुल बनाकर तैयार कर दिया है। ये देखिए बिल्कुल मुलायम डो बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको, ये हमने एक प्लास्टिक का बॉक्स लिया हुआ है और उसमें हमने बटर पेपर लगा दिया है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा देंगे। आप बिना बटर पेपर के भी बना सकते हैं। आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप डायरेक्ट इस डब्बे में घी से ग्रीस कर दें और ग्रीस करके इस मिश्रण को डालकर इसमें अच्छे से जमा सकते हैं। इसको हमें चारों तरफ बराबर से फैलाना है, जिससे कि हमारी बर्फ़ी बहुत ही अच्छी तरीके से बिल्कुल बराबर पीस में कट कर तैयार हो और देखने में भी खूबसूरत लगे। इसलिए हमें इस चीज़ का भी ध्यान देना है कि इसे हमें बिल्कुल बराबर चारों तरफ बिल्कुल प्लेन करके फैलाना है। ये देखिए हमने इसको बिल्कुल चारों तरफ अच्छे से फैला दिया है और ये बिल्कुल प्लेन है। अब इसको हम 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे और फ्रिज में रखने के बाद हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए 20 मिनट फ्रिज में रखने के बाद हमने इसको बाहर निकाल लिया है और ये अपने आप इस तरह से हमने पलट दिया है और ये निकल गई है। आप जब भी हो, आप हो सके तो प्लास्टिक के डब्बे में ही बनाएं, उससे हमें बर्फ़ी को निकालना बहुत ही आसान होता है और वो बिल्कुल भी चिपकती वगैरह भी नहीं है। इसलिए प्लास्टिक के डब्बे में बर्फ़ी बहुत ही आसानी से निकल जाती है। अब इसका हम बटर पेपर निकाल देंगे और उसके बाद इसके ऊपर हम कुछ डेकोरेशन करेंगे। डेकोरेशन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, आपके पास जो भी हो।
ये हमने चांदी का वर्क लिया है, उसको हम इस बर्फ़ी में लगा देंगे और उसके ऊपर से बारीक कटे हुए पिस्ता डाल देंगे, थोड़े से केसर के धागे डाल देंगे और स्पैचुला से हम इसको अच्छे से प्रेस करते हुए थोड़ा सा दबा देंगे ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से दब जाएं। अब हम अपनी बर्फ़ी को एक चाकू से कट कर लेते हैं। ये देखिए, कट करने से ही आपको पता चल रहा होगा कि हमारी बर्फ़ी कितनी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। अगर आप बराबर से पीस अपने आप से एक बार में ना कर सकें तो आप पहले निशान भी लगा सकते हैं। ये देखिए, हमने बर्फ़ी के इस तरह से पीस काटे हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार जिस तरह के चाहें उस तरह के पीस काट सकते हैं। और ये देखिए, हमारी कितनी अच्छी बर्फ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। बिल्कुल लग रही है बाज़ार जैसी बर्फ़ी, कहीं से भी पता नहीं चल रहा है कि ये बाज़ार से नहीं आई है। अगर आप त्यौहार में किसी के घर जाएं और किसी भी डब्बे में अच्छी सी पैकिंग करके इस मिठाई को ले जाएं तो वो बिल्कुल भी नहीं समझ पाएंगे कि आपने इसको घर में बनाया है या फिर आप इसको बाज़ार से लेके आए हैं। ये देखिए, हम इसको प्लेट में इस तरह से सर्व कर देते हैं। इसमें हमने बादाम के फ्लेक्स भी डाले हुए हैं, जिनको हमने एक चॉपर से चॉप किया है और चॉप करने के बाद इसमें एक एक टुकड़ा लगा दिया है। अगर आपको हमारी ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। मिलते हैं फिर एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।